दोस्तों, ये कहानी बहुत ही अद्भुत और डरावनी है, ये कहानी बहुत ही ज्यादा सस्पेंस से भरी हुई है, तो दोस्तों, इंजॉई कीजिए इस कहानी को, जोकी लिखी है, लेखक, परशुराम, शर्मा जी ने, तो दोस्तों, अपने कानों में एयरफोन और अंधेरा इतना सघन और ठोस था कि छुआ जा सके। के गुरुथवा कर्शन पर खिचा चला आ रहा हो। ये अकेली इमारत जैसे उसे खीचती जा रही थी। सिर्फ एक लाइट। यू कहिए कि एक हैड लाइट। बिलकुल अलग-अलग आवाज धक, धक से साफ महसूस हो रहा था कि वह कोई मोटर साइकल है। अनुभवी इनस नहीं थी। पता नहीं, उसका चालक संसनाती बर्फ के समान ठंडी हवा को किस प्रकार चीर रहा था। इतनी तेज रफतार और ऐसी ठंडक में तो वह अकड कर जम जाता। जाहिर था कि उस इनसान का शरीर भी असाधारन होगा। और बुलेट का चालक सोचता रहा था। प वह तो केवल एक मोड पर पहुंचा है। एक मुसीबत से छुटकारा मिलता है तो दूसरी सामने आ जाती है। दूसरी के बाद तीसरी जैसे आगे-ागे मुसीबतों का ताता बंधा है। वह चाहता तो बड़े आराम से बैठे-बैठे जीवन का आनंद लूट सकता था, कि इंतु उसकी सनक ने जीवन दूसरे ही मोड पर खड़ा कर लिया था। बाप की जायदाद से वह अपनी हरकतों के कारण कभी का बेदखल हो गया था। समाज में उसे गुंडा, लफंगा या चोर उचक्का न समझा जाए। इसके लिए उसने एक क्राइम न्यूज पेपर क की एड ले रखी थी। ये समाचार पत्र भी कभी कभी छप जाता था और लोगों की निगाहों में इसका संपादक, मनमौजी और जाहिल किस्म का था। चूंकि इस समाचार पत्र में मूर्खता पूर्ण विशय को लेकर ही समाचार छापा जाता था। जो हंसी का साधन था इसलिए लोग इसे चाव से पढ़ते भी थे। पिछले दिनों समाचार पत्र में छपा था कि इसका एक खास रिपोर्टर और प्रमुख संपादक शादी करने का फैसला कर चुका है किन्तु वह सिर्फ मंगल ग्रह की लड़की से रिष्टा स्वीकार करेगा। मंगल ग्रह उसकी ससुराल होगी और राकेटों से बरात जाएगी संचिहत्तर में। उसने तो यहां तक हद की थी कि एक मंगल ग्रह की लड़की का कार्टून भी छापा था और गारंटी दी थी कि उस ग्रह में इस नमूने की लड़कियां पैदा होती हैं। पर कार्टून का चेहरा कि इसी लड़की का ही फोटोग्राफ था और समाचार छपे आज पांचवा दिन गुजरा था अर्थात पांचवी रात इस समाचार पत्र का रिरपोर्टर मोटर साइखिल से इस प्रकार दौड लगा रहा था जैसे गोया चुप चाप इसी प्रकार मंगल ग्रह पहुंच जा आले लोगों यहां तक कि उसके सैकेटरी तक को नहीं था कि रमन देश का एक विशेश जिम्मेदार एजेंट भी है और जब कभी वह गायब रहता है तो संस्था के मिशन पर होता है ब्लैक फोर्स की इस दूसरी ब्रांच सस्था का चीफ रंजीत था जिसका सीधा संपर्क ग्रिह मंत्रालय से था इस संस्था ने अब तक अनेक केसों पर विजय प्राप्त की थी और अपराध जगत में आतंक फैला दिया था अमेरिका की CIA जैसी गुप्त संस्था इस से थर्रा गई थी बड़े बड़े इंटरनेशनल ओप्रेशनों पर इस संस्था के एजेंटों ने भाग लिया था और दुनिया के प्रसिद्ध जासूसों में अपना स्थान बना लिया था इसी संस्था का यह एजेंट आंधी तूफान की तरह भाग रहा था उसके शरीर पर चमडे की जैकेट थी हाथों में दस्ताने और सिर पर वही त्रिभुजाकार कैप जिसकी रं कंपाउन रोड तो मीलों लंबी थी उसे पूरे रोड की मंजिल तै नहीं करनी थी बंबई से कुछ मील दूर वह कसबा था जिसमें उसे पहुँचना था और अब वह केवल पांच किलो मीटर रह गया था यह रास्ता भी पांच मिनट में तै हो गया और रमन दी ग्रेट ठ सीधा टार्च का प्रकाश फेंका रमन ने बटेर की तरह चौंधिया कर पल के जपकाई अरे भई बंद करो ये रोशनी कम-कम पाते स्वर में वह बोला मैं आ गया हूँ फाटक खोलो जल्दी मगर आप हैं कौन उस व्यक्ति ने पूछा रमन वहां पर ज्यादा बहस नहीं मकार निकला वह चुपचाप उल्टे पाव वापिस चल दिया अजीब उल्लू का पठा है रमन बड़बडा कर गाड़ी से उतर पड़ा और उसे घसीटता हुआ फाटक तक पहुँचा उसने फाटक खोला फिर सीधा कमपाउंड में ये वह समझ चुका था कि वह व्यक्ति अंदर इजाजत लेने पहुचा है और रमन इसकी जरूरत नहीं समझता था वह मोटर साइकल खड़ी करके सीधा सदर द्वार तक पहुचा द्वार एक दम खुला था रमन बे धड़क अंदर दाखिल हो गया गलियारे से गुजरता हुआ वह एक कमरे के पास ठिठक कर रु कमरे के दर्वाजे पर कान लगा कर उसने अंदर की आवाजें सुनी वह रिपोर्टर है और आजकल की दुनिया में जो काम कोई नहीं कर सकता वह कर दिखाता है तुम जाओ और आदर सहित उसे अंदर बुला लाओ इसकी जरूरत नहीं रमन ने दर्वाजा खोल हुए कहा मै मैं बिना लगाम का घोडा हूँ ना किसी का आदर करता हूँ और ना आदर करवाता हूँ ओ तुम आ गए डार्लिंग सुरीली आवाज वाली में एकदम पलट कर कहा कृपया तहजीब से बात कीजिए रमन ने दाद बजाते हुए कहा इस समय दूसरे लोक नहीं पहुँचन चाहता मुझे सालिट गर्मी की जरूरत है इतना कहकर वह आतशदान की तरफ जप्टा और कुर्सी पर बैठते ही ठंड भगाने लगा आतशदान की सुलगती लकडियां उसके शरीर में जान डालने लगी शरीर की ठंडक भागती चली गई कमरे के गर्म वाता वरन ने उसक अभी तक दूद की तरह सफेद वरन की उस लड़की को गौर से भी नहीं देखा जिसने पहली ही मुलाकात में उसे डार्लिंग कह दिया था और जो अब विस्की की बोतल खोल रही थी साइफन सोडा मेज पर रखा था अतह उसने जल्दी से दो पैक तयार किये वह रमन के प शराब का जाम लग रही थी युवती ने पहले रमन का चेहरा देखा और फिर विस्की के पैक को क्यों कोई जहर तो नहीं है उसने कहा अगर तुम विस्की बजाए एक गिलास दूद दिलवा दो तो मैं तुम्हारे बाल बच्चों को दूआ दूँगा राम राम तुमने तो इस कमरे में शराब रखकर हमारा बेड़ा गर्क कर दिया अगर तुम फोन पर मुझे बता देती तो मैं यहां ना आता मेरी जगह जो आता वह विस्की भी पीता और तुम्हें भी हे नारी तुमने एक ब्रह्मचारी को बुला कर गलत किया जानती हो विस्की पीने से कित अपनी ठंड में आया हूँ तारलिंग प्यार भरा शब्द है और दिल्ली तुमसे यह किसने कह दिया कि दिल्ली प्यार भरा शब्द नहीं है दिल से दिल्ली बना है रमन उससे उलहज गया खैर छोड़ो क्या तुम सचमुच विस्की नहीं पीना पाते घर से निकालना चा मुझे गेट आउट नहीं कर दोगी मैं सब समझता हूँ इतना बुद्ध नहीं हूँ ना बाबा मैं घोर पाप नहीं करूँगा मेरी मम्मी कहा करती थी जितने की एक पैग भिसकी आती है उतने में छक्कर दूद पिया जा सकता है जो जिस्म में भी लगता है मगर तुम प दूद पाकर प्रसन बच्चे के समान चहक उठा दूद पीने के बाद उसने लंबी सांस ली फिर अपनी जैकेट की चेन खोल दी नौकर गिलास लेकर बाहर चला गया युवती ने अपने सुनहरे बालों को जटका दिया वह आतशदान के पास कुरसी खींच कर बैठ गई तुमने मुझे पहली बार देखा है मगर तुम मुझे पहले से जानते हो मैं दो वर्ष से भटक रही हूँ मेरे पास धन दौलत का अमबार है और अपना जीवन साथी चुनने का पूरा पूरा हक है हाला कि मैं उस समय बहुत क्रोधित हुई थी जब तुम्हारे अखबार म कोई एक्षन भी नहीं लिया डिमोक्रेसी का जमाना है तुम कर भी क्या सकती थी क्रोध मत दिलाओ मैंने इंग्लैंड में एक लाड के गाल पर थपड मार दिया था और वह फिर भी मेरे पीछे धुम हिलाता रहा मैं दो साल से भारत में हूँ और यहां के रंग में रंग ग हूँ बिना सोचे समझे चल देता हूँ तुमने फोन पर कहा कि संसनी खेद समाचार मिलेगा मगर यहां आकर देखता हूँ कि एक पागल लड़की से मुलाकात हो रही है श्टाप युवती तैश में आ गई उसने दोनों हाथों से रंग के कालर थाम लिये और उसको जटके के साथ अपने करीब खीच लिया रमन एकदम उसके नेत्रों में उलजसा गया कुछ देड़ तक वह अपलक उन नेत्रों में निहारता रहा जहां कोरी मासूमियत के बादल से मंडरा रहे थे यह बादल जैसे बरस जाना चाहते थे उन आखों में तडप थी और थकान भी यह है कि तुम मुझे ब्लैक मेल करना चाहते हो वह कैसे तुम मुझे अखबारी कार्टून बनाकर पापूलर करना चाहते हो भला मैं फ्री में विग्यापन क्यों करूंगा। बाप का एक ही लड़का हूँ और कोरा ब्रह्मचारी हूँ। कितना दहेज लोगे? कम से कम एक लाक। अच्छा। इतना कहकर वह उठ खड़ी हुई। रमन को वह लड़की एकदम पागल लग रही थी और वह जान छुड़ा कर भागना चाहता था। उसने लड़की को कमरे से बाहर निकलते देखा। कुछ समय बाद ही वही सफेद लिबास वाला नौकर अंदर दाखिल हुआ। काईए। उसने धीमे किन्तु गंभीर स्वर में कहा। चलिए। रमन ततकाल उठता हुआ बोला। सफेद पोश मुड़कर दरवाजे से बाहर हो गया और रमन किसी मूर्ख के समान पीछे-पीछे चल दिया। यही देखकर उसे प्रसनता हई कि सफेद पोश मकान से बाहर निकलने का रास्ता पकड़े हैं। अब तो रमन की चाल में तेजी आ गई। मकान से बाहर निकलते हो हड़ियां कंपा देने वाली ठंडक ने उसका स्वागत किया। मोटर साइकिल की ठंड याद आते ही एक बार गीव सिर से पाफ तक कांप उठा और ठिठक कर रुग गया। रुकिये नहीं। सफेद पोश ने कहा। परंतु ठंड बरामदे में दो कदम खिसक कर भबोला। आपको मोटर साइकिल से नहीं जाना होगा, आपके लिए कार की व्यवस्था कर दी है। ओके यू आर, गुडबाई। इतना कहकर रमन अकड कर चल पड़ा। उसी समय एक कार सरसराती हुई बरामदे के सामने ठहर गई और सफेद पोश ने उसका पिछला द्वार खोल दिया। कार के अंदर रौशनी थी और रौशनी में वह लड़की पिछली सीट पर बैठी नजर आ रही थी। ड्राइविंग सीट पर काली खोपडी का मानव बैठा था। आजाओ रिपोर्टर, तुम्हें दहेज का रुपया देने के बाद घर तक छोड़ाऊंगी, साथ ही वह समाचार भी दूँगी जिसका मूल्य एक लाख से भी ज्यादा है। मुझे तुम पसंद आ गए हो और मैं तुम्हें किसी भी कीमत पर खरीदना चाहती हूँ। कमान। रमन एकदम कार की सीट पर लुढ़क गया। कार का द्वार बंद हुआ और कार चल पड़ी। आखिर तुम मेरे पीछे क्यों पड़ गई हो। मुझे शादी नहीं करनी है। युवती खिल खिला कर हस पड़ी। फिर रमन के गले में बाहें डाल कर बोली। अब नहीं बच पाओगे। मेरी भुजाओं की कैद बड़ी कठोर है डियर। उसका स्वर रोमैंटिक था। रमन सकपका गया। उसे लगा जैसे दो सर्प उसके गले में लोट लगा रहे हैं और कभी भी डसने के लिए तैयार हैं। उसने जटके के साथ बाहें गले से अलग की और कार का द्वार खोलने को जपटा। मगर द्वार नहीं खुला। युवती ने उसका हाथ पकड़ कर खींचा और रमन बौकलाहट में शिशु के समान उसकी गोद में लुड़क गया। उसकी सांस फूलने लगी। युवती ने उसे कसकर दबा दिया और निरंतर उसके होट रमन के चहरे पर जुक रहे थे। बापरे मुझ ब्रह्मचारी के साथ ये अन्याय न करो, पता नहीं तुम क्या करने जा रही हो। मुझे एक लाख नहीं चाहिए, मैं शादी नहीं करना चाहता। एक जियोतिशी बताया कि हनीमून की रात मेरा हार्ट अटैक हो जाएगा, पत्नी विधवा हो जाएगी, और मैं किसी कन्या का भविष्य नहीं बिगाड़ना चाहता। मैं किन्तु आगे वह नहीं बोल सकता। उसके होठों पर जैसे लाल अंगारे पड़ चुके थे। दो प्यासी निगाहें उसकी आँखों में कुछ खोज रही थी। उसने सहसा नेत्र बंद कर दिये। चाहकर भी वह अपने कुछ छोड़ा न नका। कुछ क्षन बाद ही उसके पूरे शरीर में गर्मी की लहर दोड रही थी। कार से अधिक तीवर रफतार से उसका दिल धड़कने लगा था। उसके होठ बुरी तरह कांप रहे थे। जुबान सूखने लगी थी। युवती उसे और भी कसने लगी थी। उसके दिमाग में दो ट्रेड थे। हनीमून, मौत, नहीं, सुहाग रात, जिन्दगी की हसीन रात। यह युवती उसे मारना चाहती है। नहीं उसके शरीर में नए प्रान फूंकना चाहती है। युवती का गोरा हाथ उसकी नगन चाहती पर रेंग रहा था। और सहसा उसे महसूस हुआ, जैसे उसे नींद आती जा रही है। नजाने उसके अंदर क्या परिवर्तन हुआ। उसका शरीर निढाल सा हो गया। ब्लैक टाइगर संस्था के चीफ और नंबर एक एजेंट करनल रंजीत इन दिनों आराम फर्मा रहा था। हाल ही में वह धाका से लौटा था और अपनी शानदार इमारत हीर पैलेस में खूब गुलचरें उड़ा रहा था। हीर पैलेस में नौकरों के अलावा मालिक सिर्फ दो थे। छोटा मालिक बेबी अमर था जो इन दिनों किसी प्रशिक्षन के लिए बाहर गया था। हीर पैलेस में रंजीत एक प्रिंस की हैसियत से रहता था और उसकी हर शान राजकुमारों जैसी थी। यह इमारत लड़कियों के मामले में खास बदनाम थी। फिर भी विगत कुछ माह से रंजीत ने रोमांस से लगभग सन्यास ले लिया था। और पैलेस में प्रमिकाओं का आना जाना लगभग बाद हो रहा था। इसका प्रमुक कारण तो यही था कि रंजीत काफी दिनों बाद पैलेस में नजर आ रहा था। इस समय उसके सामने अखबार था और एक नवीन समाचार पर उसकी निगाह टिकी थी। कैबरे डानसर के एक चित्र पर उसकी निगाह जमी थी और उसे ऐसा लगा जैसे उसने इस डानसर को पहले भी कहीं देखा है। यूँ सैक्णों लड़कियां उसकी निगाहों से आम गुजरती थी किन्तु कुछ सूरत वह दिमाग में बैठा लेता था और जो सूरत उसके दिमाग में बैठ जाती वह निरुदेश्य नहीं होती थी। जलपान की मेज पर बैठा रंजीत इस विज्यापन के बारे में सोच रहा था। घूम फिर कर निगाह पुन दो पंक्तियों पर अटक जाती जिसमें लिखा था जो दिखलाने के लिए विज्यापन का स्टंट था। लिखा था आज भी सोच रही हूँ सिर्फ इसलिए कि त तुम्हारी इंतजार है और तुम एक दिन जरूर आओगे और वह रात मेरे जीवन की आखिरी रात होगी। मैं तुम्हें उपहार देना चाहती हूँ। मरने से पहले अगर तुम्हारी निगाह से यह समाचार गुजरे तो कि लीना की हत्या देखने जरूर आना। रंजीत अनेक बार इन पंक्तियों को पढ़ता रहा। उसके होठों पर हल्की सी मुसकरा हटा गई। सहसा फोन की घंटी घंघना उठी। रंजीत ने रिसीवर उठाया। हेलो रंजीत स्पीकिंग। मैं रमन साहब का सेकेटरी मिस्टर राज कुमार बोल रहा हूँ। क्यों क्या म नहीं हो तुम्हारी लीना। वो तो केवल सोते वक्त रहता हूँ सर। मैं आपको एक मैसेज यानि की जरूरी समाचार देने जा रहा हूँ। जरा कान लगा कर सुनिये। क्यों दिमाग चाट रहे हो समाचार अपने पेपर में छाप देना। सर। वह लापता है और उन्हो भूमिका बांध रहा हूँ सर। उल्लू तुम भूमिका बांधते रहो और जब बंध जाए तो मेरे पास चले आओ। इतना कहकर रंजीत ने फोन रख दिया। अगले ही पल उसने रायल डी लीरा क्लब के लिए फोन किया। रात के प्रोग्राम पर उसने अपनी सीट बु किन्तु दूसरे ही पल उसे चौक जाना पड़ा क्योंकि इस बार फोन पर जोहर का स्वर सुनाई दे रहा था। रंजीत आज रात मैं तुम्हें डी लीरा नाइट क्लब में मिलूंगा। शायद तुम वहां अपनी सीट बुक करा चुके हो। तुम तुम जिन्दा हो भू की से मिलने गया था और उस लड़की का नाम लीना कैबरे डांसर है एक और बात मगर ठहरो मैं बताने में असमर्थ हूँ रात के समय में तुम से कलब में मिल लूंगा। सुनो मगर फोन कट गया। रंजीत के माथे पर तनाव आ गया। कुछ देर तक वह फोन को घूरता र रायल डी लीरा नाइट कलब में आज रात लीना का प्रोग्राम था जिसका विज्यापन विगत एक सपताह से छप रहा था किन्तु लीना का चित्र आज के अखबार में ही छप रहा था। जोहर का इस ओर दिलचस्पी लेना चकित कर देने वाली बात थी। रंजीत रायल भी लीरा कलब के बारे में सोचने लगा। हाल ही में इस नाइट कलब का उधगाटन हुआ था और थोड़े से समय के अंदर इस कलब का मालिक घटिया किस्म का सापताहिक पत्र निकालता था जिसे एक करोड क्ती ने मान हानी का दावा दायर करके ठप कर वा दिया था और एक साल तक वह बंबई से बाहर रहा और जब लोटा तो लखपती बन कर। कलब पर लगे धन के कागजातों से पता लगा कि उसने उसी सेट से जिसने मुकदमा चलाया था, करजा लिया और बाहर रहकर बिजनेस किया। कलब खोलने के बाद भी वह दस लाख का कर्जदार था। कुछ भी हो बहरहाल कलब था। बहुत शानदार रात्रे के समय उसके चमकते स्काई लेटर ऐसे लगते थे जैसे किसी अपसरा का दिल धड़क रहा हो और इंसान बर्बस रायल डी लीरा की तरफ खिंचता चला जाता कलब एकांत में बना था। पीछे सुंदर बगिया के बीच तैरने के लिए खुबसूरत तालाब था। इस जील के पीछे से रेतीला मैदान शुरू हो जाता था। जो समुद्र तट तक था। समुद्र के किनारे होने के कारण इसकी शोभा पर चार चांद लग गए थे। रेतीले तट पर भी जगह जगह चतरियां लगाई गई थी। इन चतरियों के नीचे भी फरनीचर लगा रहता था। ये सब डियू लीरा कलब का था। समुद्र तट पर दिन के समय अच्छी खासी चहल पहल रहती थी। रंजीत को ये घटना अच्छी प्रकार याद थी जब एक संदिग्ध व्यक्ती की मौत अचानक इस तट पर हो गई थी और जब उसकी तलाशी ली गई तो उसकी बेल्ट में छोटे-छोटे कपसूलों के पैकेट प्राप्त हुए। डॉक्टरी जांच से पता चला कि कैपसूल एक प्रकार की तेज नशीली वस्तु है। कि संदिग्ध रिपोर्ट तैयार की थी। इस पेक्टर मैथिल का कथन था कि लंबे पैमाने पर यह हरे कैपसूल क्लब के जरिये स्मगल होते हैं जो व्यक्ती इस कैपसूल का आदी बन जाता है वह इसके बिना जिन्दा भी नहीं रह सकता। इस प्रकार यह एक प्रकार का ज रहर भी था। कलब का मालिक मधुसूदन रंजीत की लिस्ट में भी था। किन्तु अभी तक कोई ऐसा संयोग प्राप्त नहीं हुआ था जिसके आधार पर यह मधुसूदन को अपना शिकार बना सके। कुछ समय गुजरते ही रमन को पी। जिस दिन हम प्रेमिका के बारे में सोचेगा, हमारा बास हमको शूट कर देगा। यही कारण है तुम्हारी मूर्खता का। जी, हम किधर से मूर्ख नजर आता है। चारों तरफ से। अगर तुम मूर्ख न होते, तो ये शब्द रामू पर अबजेक्शन नहीं उठा सकते क्योंकि तुम्हारा प्यार भरा नाम रामू ही बन सकता है। जब तुम्हारी प्रेमिका तुम्हें प्यार से रामू कहती, तो तुम्हें स्वर्ग की अनुभूती होती। तुम्हें नहीं मालूम की शाट नेम में कितनी मिठास होती है। खैर जाने दो, क्या खबर लाए ह उन्होंने मुझे हिदायत दी थी कि अगर वह 24 घंटे तक नहीं लोट पाए तो आपको लिफाफा दे दूँ। पढ़ा कर रंजीत को देखा और फर्ष से उठने का साहस तनिक भी नहीं किया। उसकी समझ में ये बात जरा भी नहीं आई कि उसे थपड क्यों पढ़ा। पढ़ो इस कागज में क्या लिखा है। ये पढ़ता हूँ वह खलाया और फिर वह पढ़ते ही चौक पढ़ा। फिर चिल्ला कर बोला, आज ही इस नौकरी को इस्तीफा दूँगा, अभी एट वंस, बक्वास मत करो वरना दांत तोड़ दूँगा, इसे जोर से पढ़ो। रामकुमार का चहरा रोश से भरा था, मगर थपड़ की याद आते ही उसका दिमाग एकदम ठिकाने आ गया। गाल सहलाते हुए उसने कागज पढ़ा, अपने सामने बैठे मूर्ख को थपड़ मारो क्योंकि वह तुम जैसे बेवकूफ के पास आया है। यही संदेश था, रंजीत ने पूछा, सर, बास, ऐसा नहीं लिख सकता, उन्होंने मेरा नमक सारी मैंने उनका खाया है और मैं नमक के प्रतिवफादार हूँ, यह पत्र टाइप किया हुआ है, जबकि मैंने देखा था, वह अपने लैटर पैड पर कलम से लिखते जा रहे थे कि लिफाफा भी आप तक पहुचा दूँ, इसमें कोई तस्वीर भी रखी गई थी, रंजीत ने सिग्रेट सुलगाई, अचानक वह बोला, सिग्रेट पियोगे, नहीं सर, मैं सिर्फ ठंडा पानी पियोँगा, तो ठंडा पानी पी कर यहां बैठो, इतना कहकर रंजी वह कैमरा नूमा यंत्र था, लगभग दस मिनिट तक सन्नाटा चाया रहा, मिस्टर रामू, अब जे, शटाब, बाकी शब्द रामू के गले में ही अटक गए, उसने अब किसी पर आपजेक्शन उठाना उचित नहीं समझा, रामू ये बताओ, जब तुमारे बास लिफा बंद कर रहे थे, तुम कहां खड़े थे, उनसे तीन फुट दूर, मगर मैंने देखा नहीं वह क्या लिख रहे थे, वह भाशा ही अपनी समझ से बाहर थी, रामू ने सफाई पेश की, तुमने उसके हाथ देखे, आज तक नहीं, जिस दिन ऐसी नौबत आएगी, नौकरी छोड़ दूँगा, फिर भी इतना तो कह सकता हूं कि आप जैसे हाथ उनके नहीं हो सकते, ये कहते हुए उसने गाल सहलाया, तुम फिर बहकने लगे, मेरा मतलब समझ कर बात करो, जिस समय रमन पत्र लिख रहा था, उसके हाथों में दस्ताने तो नहीं चड़े थे, उस सम लिखाफा बराबर मेरी जेब में रहा, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आता, ये सब क्या गोरख धंधा है, बिलकुल यही पता, टाइप था छपा हुआ लिखाफा है, आप देखेंगे तो, मैं सब देख रहा हूं, मगर प्यारे इस पर केवल दो इनसानों के फिंगर प्रि समझाए, याद करो रमन के गायब होने के बाद फ्लैट पर का आया था, कोई नहीं, दिमाग पर जोर दो, रामकुमार कुछ सोचने लगा, मेरी याद दास्त कमजोर नहीं है, बास की अनुपस्थिती किसी को घुसने भी नहीं देता, लिफाफे कहां रखे जाते हैं, प्र संजीत ने एकदम पूछा, जी, वह, एक पालतू बिल्ली, रोशंदान से कमरे में कूद गई थी, उसे भगाने के लिए दरवाजा खोलना पड़ा, उस बिल्ली ने मुझ पर जपट्टा भी मारा था, मैंने उसे डंडा लेकर पूरे फ्लैट में दोड़ाया, कमबख्त कि उसी थी, उस समय लिफाफा कहां था, बराबर मेरी जेब में, उस औरत का हुलिया बता सकते हो, एकदम भूरी और कुछ नीली आखें, कद और सतन, रंग एकदम गोरा, मैंने उसे जीवन में पहली बार देखा, उसने बताया था, कि वह बराबर वाले फ्लैट में किसी से मि टकराया, या वह औरत दोबारा मिली थी, जानना चाहता हूँ तुम यहां किस प्रकार आए, चुकि मुझे वैसे ही थोड़ी देर हो गई थी, और एकदम खाली टैकसी मुझे मिली नहीं, जिस टैकसी वाले ने मुझे बैठाया, उसमें एक आदमी पहले से बैठा था, उस रंजीत सेफ के पास पहुँचा, उसने खाना खोला और जब वह पलटा, तो उसके हाथ में एक फाइल नूमा एल्बम था, इस आदमी के हाथ में दस्ताने थे, मैंने ख्याल नहीं किया, अच्छा, इधर देखो, रंजीत फाइल के प्रिष्ट पलटने लगा, जिसमें तस प्रत्येक तस्वीरों का संकलन था, प्रत्येक तस्वीर के नीचे कुछ न कुछ लिखा था, राम कुमार प्रत्येक तस्वीर को गौर से देख रहा था, इस तस्वीर को देखो, रंजीत ने एक तस्वीर उसके सामने खड़ी की, ये क्लीन शेव है, उसकी दाढ़ी मूँ कुछ नकली भी हो सकती हैं। यही था सर, मगर आपके पास इसकी तस्वीर कहां से आई। समझे कुछ, मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा। तब तुम कभी नहीं समझोगे। इतना कहकर रंजीत टेलीफोन की तरफ जपटा और रामकुमार फोटो ही देखता रह गया। रंजीत ने फोन पर नंबर डायल किये। कुछ पल बाद ही दूसरी तरफ से हेलो का स्वर सुनाई दिया। क्या इंस्पेक्टर मैथिल हैं। एक मिनट होल्ड कीजिए। एक मिनट बाद ही इंस्पेक्टर मैथिल का स्वर सुनाई दिया। येस इंस्पेक्टर मैथिल दिस मैं रंजीत बोल रहा हूँ, कहिए प्रिंस कैसे याद किया खैरियत तो है, मैं एक बात जानना चाहता हूँ, हुक्म कीजिए, राजा आजकल कहा है, कौन राजा, इतनी जल्दी भूल गये वही राजा, जिसे आपने हवाई अड़े पर गिरफतार किया था, जिसका दावा थ कि दुनिया की कोई पुलिस उसके विरुध प्रमाण नहीं जुटा सकती, जो अपना ज्यादातर काम जानवरों के जरिये लेता है, मैं समझ गया, क्या आपको उसकी तलाश है, यस इंस्पेक्टर, इस समय वह जमानत पर छूटा है, मैं उसका पता नोट करा देता हूँ, धन्यवाद इंस्पेक्टर, मैथिल ने पता नोट करवा दिया, राजा आजकल सिंघाई पुरा जैसी बदनाम बस्ती में रह रहा था, रंजीत ने उसका पता दिमाग में नोट कर लिया और फोन रखने के बाद रामकुमार को दफा हो जाने के लिए कहा, ये बात जाहिर ह हो चुकी थी, कि उस लिफाफे को बड़ी सफाई से गायब कर दिया गया था, जिसे रमन उस तक पहुँचाना चाहता था, बिल्ली का जिक्र सुनते ही रंजीत का ध्यान सीधा राजा की तरफ गया था, उसने अपना लिबास पहना और हीर पैलस से गाड़ी निकाल कर रव हो गया, कुछ देर बाद ही उसकी कार सिंगाई पुरा गुंजान आबादी में दौर लगा रही थी, खूब भरपूर दो पहरी में वह राजा के मकान पर पहुँच गया, राजा जिस कोठीनुमा इमारत में रह रहा था, वह सामान ने वातावरण से कुछ अलग-अलग ब और रंजीत सिग्रेट सुलगा कर अपनी तीवर द्रिष्टी से कोठी का मुआइना करने लगा, कुछ देर बाद ही वह लोटा, उसने बड़े इत्मिनान से रंजीत को कार्ड लोटा दिया, वह कोठी में नहीं है, वह बोला, कदाचित यह बात तुमसे राजाने कही है, र अगर राजा कोठी में नहीं था, तो तुम्हें कार्ड अंदर ले जाने की जरूरत नहीं थी, आप जरूरत से ज्यादा कानून सिखा रहे हैं, लेकिन मैंने जो कह दिया, वह सही है, अब आप जा सकते हैं, जा तो रहा हूं बेटे, मगर अपने उस जामबास से कह देना, को मुझसे अवश्य मिल ले, इतना कहकर रंजीत अपने स्थान से घूम गया, और सीधा कार में समाता चल गया, उसने कार वापिस मोडी, और एक सड़क पार करता हुआ, वह दूसरी सड़क पर आ गया, फिर एक इमारत में कार जारू की, एक आदमी भागता हुआ कार तक प पहुचा, अगले ही पल काले रंग की कार बाहर निकली, इस बीच रंजीत ने कोट को उलट कर पहना, दाड़ी मूच बनाई और आखों पर एनक, बिजली किसी तेजी से वह उस गाड़ी को ड्राइव करता हुआ बाहर निकल गया, नगर में ऐसी अनेक इमारतें थी, जिनक संबंध देश की मजबूत संस्था ब्लैक टाइगर से था, वक्त जरूरत पर इसका इस्तिमाल होता रहता था, चूंकि यह बस्ती आम तोर पर बदनाम थी, अतह ब्लैक टाइगर संस्था का छोटा सा अड़्डा इस इलाके में भी था, करीब पांच मिनट में ही यह कार प है और उसके आगमन से बौखला गया है, और अब उसी बौखलाहट का परिणाम सामने था, वह काफी जल्दी में जान पड़ता था, क्योंकि गाड़ी की रफ्तार जरूरत से ज्यादा थी, रंजीत उसका अनुसरन सावधानी से कर रहा था, अगली कार कई सड़कों से गु इसका आभास हो, फिर भी वह राजा को हाथ से नहीं निकालना चाहता था, उस समय राजा अकेला गाड़ी ड्राइव कर रहा था, कार में उसके अलावा कोई नहीं था, दोनों कार आगे पीछे इस सुनसान सड़क पर दोड़ती रही, सहसा अगली कार कच्ची सड़क पर उसने रुक कर एक सिग्रेट सुलगाई और दबे कदम अगली कार की तरफ बढ़ा, अगली कार एकदम खाली थी, राजा का कहीं पता नहीं था, तब ही कहीं बारीक चीख गूंजी और रंजीत उसी दिशा में बढ़ता चला गया, कुछ देर बाद ही वह एक जील के किनारे ये चीख जील की तरफ से ही उभरी थी, उसने देखा एक लड़की पानी में डूब रही है, वह बार बार चीख रही थी, रंजीत धलूआ भाग में उतरने लगा, जल्दी ही वह जील में कूद गया, उसने डूबती लड़की के बाल पकड़े और बाहर खींचने लगा, जब उसने लड़की को बाहर निकाला, तो वह बेहोश थी, उसी समय जबरदस्त धमाका हुआ और रंजीत ने उपर आग की लपटें उठती देखी, वह बुरी तरह चौक पड़ा, तीवरता के साथ वह उपर भागा, उसके कानों में गाड़ी स्टार्ट होने की हलकी पड़ी थी, जब वह उपर पहुँचा, तो आश्चर्य से उसके नेत्र फैल गए, उसकी गाड़ी आग की लपटों से घिरी थी, राजावाली गाड़ी का आसपास पता नहीं था, धोखा, रंजीत बढ़बढाया, वह तीर के समान धलुआ भाग में उत्रा, किन्तु जह उसने बेहोश लड़की को लिटाया था, वहाँ गीली जमीन ही थी, काफी देर तक वह इधर-उधर लड़की को खोजता रहा, मगर उसे जैसे जमीन खा गई, राजा ने उसे गहरी चोट दी थी, उसकी कार का अंत हो चुका था, नगर से वह काफी दूर निकलाया था, और अब इस सडक पर किसी गाड़ी का मिलना भी आसान नहीं था, यह इलाका दूर तक आबादी रहित था, लगभग दस मील आगे एक बस्ती पड़ती थी, उस तरफ जाना भी बेकार था, रंजीत सडक पर खड़ा कुछ सोचने लगा, उस लड़की की शकल रंजीत के दिमाग में चकरा रही थी, उसे बड़ा शानदार डाज दिया गया था, गनीमत थी कि धोखे से उस पर वार नहीं किया गया था, फिर भी एक बात के दिमाग में अवश्य थी, निकठी कोई न कोई चिपने जगह है, जहां तक वह लड़की पैदल गई होगी, वह सडक पर पैदल चलने लगा, उसे आशा थी, थोड़ी देर बाद कोई न कोई गाड़ी अवश्य गुजरेगी और वह नगर तक पहुचने के लिए लिफ्ट मांग लेगा, कुछ देर बाद ही किसी कार की घर घर उसे सुनाई दी, उसने पलट कर देखा, एक वैन तेज रफतार से आ रही ह हाथ उठा कर उसने गाड़ी को रुखने का संकेत दिया, गाड़ी उसके समीप ही रुख गई, गाड़ी ड्राइव करने वाली एक सुन्दर महिला थी, देखिए मुझे नगर तक जाना है, पास ही मेरी गाड़ी का एक्सिडेंट हो गया है, क्या आप मुझे लिफ्ट दें हमारी कार का एक्सिडेंट हो गया है, वाट, एक्सिडेंट, वेरी गुड, तुम बच गये, ये बात अच्छी है, मगर एक्सिडेंट कैसे हो गया, क्या किसी टीले से टकरा गई, जी नहीं, मैं ड्राइव करते हुए उंगने लगा, सो गाड़ी एक पेड़ पर चड़ सर अंकल, अचानक लड़की बोली, घोडा खचर पेड़ पर नहीं चड़ सकते, तो फिर गाड़ी भी नहीं चड़ सकती, मगर अंकल, रंजीत ने पुना कहा, मैं साबित कर सकता हूँ कि गाड़ी पेड़ पर चड़ सकती है, वाकई नई खोज होगी, साबित करो, हम देख जल्दी। तो गाड़ी पेड़ पर क्यों नहीं चड़ सकती। एकदम ठोस सत्य। अधेड ने ताली बजाई और अपनी डायरी में कुछ नोट करने लगा। जूली रंजीत को खा जाने वाली नजरों से घूरने लगी। अंकल ने हुक्म दिया। अपना काम शुरू करो। रंजीत ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। उसले वैन स्टार्ट की और रफ्तार बढ़ाने लगा। जब रफ्तार अत्याधिक तीव्र हो गई तो लड़की चौक कर रंजीत को घूरने लगी। उसके भै की चाया मंडराने लगी। रंजीत रफ्तार बढ़ाता चला गया। एक्सिडेंट करोगे। इसी तरह तुमने अपनी कार का एक्सिडेंट किया होगा। देखती रहो वैन को पेड़ पर चढ़ाऊंगा। तीव्र गती से वह मोड काट रहा था। उधर अधेड उंगने लगा था। चुँकि रंजीत को जल्दी नगर पहुँचना था अतह उसने रफ्तार कहीं भी कम नहीं की। एक बार जब उसने मोड काटा तो जूली एकदम लुढक कर उसकी गोद में आ गई। रंजीत ने धीरे से एक हाथ उसके बालों पर रख दिया। तुम्हारे बाल बहुत खबू सूरत हैं जूली। जूली की तो चीख ही निकल गई थी। फिर वह तड़पकर अलग हट गई। क्रोध से उसका चेहरा तमत माने लगा। सर्विक्रम घोश के यहां कब से कार्य कर रही हो। रंजीत ने यूँ ही पूछ लिया। क्या मतलब तुम हमारे अंकल को जानते हो। इतनी महान हस्ती को कौन नहीं जानता। जो डॉक्टर इनका मानसिक इलाज कर रहा है वह मेरा मित्र है। और मैं यह भी जानता हूँ कि सर्विक्रम की कोई संतान नहीं है। उनकी कोई भतीजी भी नहीं है। संतान को न पाने के कारण गम से घुटकर और इनके प्रयोगों से तंग आकर सर्विक्रम की पतनी ने आत्महत्या की थी। जिससे विक्रम मानसिक तौर से आधे पागल हो गए अब भी उन्हें नए से नए प्रोग्राम और खोज की सूझती है अगर उन्होंने सुन लिया तो यह और भी परेशान हो जाएंगे अपने बाल नोचने लगेंगे, कपड़े फार डालेंगे और हो सकता है कार से छलांग लगा दें प्लीज इस विशय को मत छेड़ो उसके चहरे पर दर्द और विशाद के भाव नजर आने लगे मुझे उनसे हमदर्दी है और मैं उनके भटके हुए जीवन को सुधारना चाहती हूँ वरना एक महान हस्ती का अंत हो जाएगा मैं इनकी शिश्या हूँ और सब कुछ त्याग कर इनकी सेवाएं कर रही हूँ खैर छोड़ो, इस विशय को बिलकुल छोड़ दो चलो छोड़ दिया शहर की सीमा आ गई रंजीत ने रफतार कम कर दी सर्विक्रम अब भी उंग रहे थे तुम्हारा परिचय क्या है? जूली ने पूछा मैं एक भठका हुआ सा मुसाफिर हूँ जिसे किसी मंजिल की तलाश है इतना कहकर रंजीत ने गाड़ी दूसरी सड़क पर मोड़ दी ये तो परिचय नहीं हुआ बस यहीं मेरा परिचय है जानती हो मेरी मंजिल क्या है भला मैं कैसे जान सकती हूँ मेरी मंजिल है मौत हाँ जूली और मैं उस इंसान का एहसान कभी न भूल सकूंगा जो मुझे मेरी मंजिल तक पहुँचा दे कमभख्त आज भी तो बच गया मैं इतना कहकर रंजीत ने वैन रोग दी गाड़ी से उतरते हुए उसने उदास निगाह जूली के सुन्दर चहरे पर डाली हो सकता है तुमसे फिर जिन्दगी के किसी मोड पर मुलाकात हो जाए क्योंकि इस दुनिया की रीत ही अजीब है यहां इनसान यूँ ही मिलते हैं बिछुडते हैं फिर मिलते हैं फिर बिछड जाते हैं अंकल को ठीक से घर पहुँचा देना इतना कहने के उपरांत रंजीत लंबे डग भरता हुआ आगे बढ़ गया जूली कुछ देर तक ठगी सी उसे निहारती रही वह तब चौकी जब अंकल का भर्राय स्वर सुनाई दिया हम सो गए थे क्या गाड़ी पेड़ पर चड़ाई नहीं अंकल अभी तो लगता है सिर्फ पठरी पर चड़ी है फिर जूली ने गाड़ी स्टार्ट कर दी रंजीत ठका सा हीर पैलिस जा पहुँचा तब ही ब्लैंडी के साथ खेलता हुआ बेबी अमर अंदर घुसा बेबी अमर चुस्त पोशाक में था और गुलेल उसके हाथ में उल्जी थी अंकल आप कुछ उल्जे नजर आ रहे हैं भतीजे एक उल्जन से छुटकारा मिलता है तो दूसरी सामने आ जाती है अपनी जिंदगी ही उल्जन बन गई है छोटा मुहा बड़ी बात अंकल क्या मैं आपकी उल्जन दूर कर सकता हूँ कहते हैं कभी कभी छोटों का दिमाग बड़ी जल्दी काम कर जाता है वहाँ बड़ों का दिमाग बड़ी जल्दी कोई अपराधी चोट दे गया रंजीत मुसकरा दिया तुम्हें कैसे मालूम हुया कि कोई अपराधी चोट दे गया अंकल मैं सोता नहीं हूँ बराबर जागता रहता हूँ मैं तो यह भी बता सकता हूँ कि आप राजा की तलाश में गये थे कौन है ये बदमाश, राजा मैं गुलेल से निशाना बांध कर उसकी आँख फोड़ दूँगा मगर तुम्हें कैसे मालूम हुआ आखिर हम भतीजे किसके है मैं दो-तीन बातें और बता सकता हूँ पहली बात तो यह है कि आप आज किसी लड़की के चकर में फिर फंसकर बहग गए एक नहीं, बलकि दो-दो भतीजे तुम बाप की खाल उतारना चाहते हो जो आप से सीखा है वही करता हूँ पहली मत बुझाओ आपने पानी में भी गोता लगाया है उस वक्त आपको पहली लड़की मिली दूसरी ठीक एक घंटे बाद हो सकता है पहली वाली दोबारा मिली हो सहसा रंजीत चौंक पड़ा उसने तुरंत अमर का हाथ पकड़ा और उसे खींचता हुआ प्राइवेट रूम में ले गया अमर चकित सा घिसटते हुए उस पीछे चल दिया वह सोच रहा था अंधेरे में फेंका गया तीर कुछ-कुछ सही निशाने पर बैठ गया रंजीत ने उसे साउंड प्रूफ कमरे की एक कुरसी पर बैठा दिया भतीजे तुम काफी अकलमंद हो गए हो यकीनन तुमने मेरी उल्जन दूर कर दी मगर मुझे नहीं मालूम आपकी उल्जन कैसे दूर हुई पहले तुम यह बताओ कि तुम्हें इतनी बातों की जानकारी कैसे मिली अमर उठा वह एक मेज के पास पहुँचा फिर उसने एक स्वीच दबा दिया स्वीच टेपरिकाडर का था जिसका संबंध किसी भी समय फोन से जोड़ा जा सकता था फोन पर किसी का स्वर सुनाई दिया हैलो क्या करनल रंजीत मौजूद है जी नहीं मगर आप साहब कौन है यह स्वर अमर का था अगर वह घर पर नहीं है तो उन्हें एक संदेश दे देना मगर ठहरो तुम कोई बालक लगते हो खबरदार मुझे बालक मत कहना मैं बड़े बड़ों के नाक कान काट डालता हूं और गुलैल का निशाना तो ऐसा है कि आसमान में उड़ते कबूतर को गिरा सकता हूं समझे हसी का स्वर सुनाई दिया खैर तुमसे मैं बहस नहीं करता मुझे रंजीत तक एक सूचना पहुचानी है